रक्षम का सच सबके सामने आने के बाद टूट गया डालमिया परिवार। सोनम ने लगाए Saavi पर सारे गलत इल्ज़ाम। जी हाँ, बात कर रहे हैं कलर्स टीवी के शो Saavi Ki Savaari के लेटेस्ट ट्रैक में क्या कुछ ट्विस्ट और टर्न्स देखने को मिलेंगे। अपकमिंग ट्रैक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जहां एक तरफ आप सभी देखते हैं कि रक्षम को जब ये पता चलता है कि वो एक अनाथ बच्चा है जिसे वेदिका ने अडॉप्ट किया है, तभी से उसकी ज़िंदगी की पूरी नींव हिल जाती है और उसके बाद रक्षम चला जाता है डालमिया परिवार हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर, क्योंकि अनाथालय की आंटी उसे लावारिस बच्चा कहती हैं। इतने में हमें ये देखने को मिलता है कि वेदिका की हालत काफ़ी ख़राब हो जाती है। वेदिका रक्षम को लाख कोशिशें करती है रोकने की, लेकिन रक्षम रुकता नहीं। जहां दूसरी तरफ सोनम इस मौके का फ़ायदा उठाती है और सबके सामने Saavi का तमाशा बना देती है और कहती है कि ये सब कुछ Saavi के वजह से हुआ है। Saavi ने जानबूझकर आज का दिन चुना ताकि सबकी ज़िंदगी, सबकी खुशियां वो बर्बाद कर सके। मेरी ज़िंदगी में जैसे ही खुशियां दस्तक देती है, Saavi उन खुशियों को सबसे पहले नज़र लगाती है और आज इसके चलते ही मेरा पति ये घर छोड़कर चले गया और सब कुछ बर्बाद हो गया। अब देखना ये होगा कि क्या Saavi रक्षम को वापस ला पाएगी, क्या सब कुछ वो घर में ठीक कर पाएगी। कमेंट्स में अपनी राय बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।